नमस्कार जैसिया राम राधे राधे दोस्तों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मेस रासी वालों का 6 सेप्टिम्बर 2020 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 6 सेप्टिम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर्थी, नक्षत्र है अस्विनी, पक्ष है क्रिस्न पक्ष, दिन है रवी बार आज के दिन सुर्य उद्य का समय है छे बजी के एक मिनट में सुर्य अस्त का समय है छे बजी की 36 मिनट में रितू है सरद आजी का दिन काल है बारह घंटे 34 मिनट 33 सिकेंड का महिना है अस्विन आजी के दिन सुब शमय सुरू होता है 11 बजी के 22 मिनट एम से 12 बजी के 45 मिनट पी एम तक असुब काल सुरू होता है चार बजी के 55 मिनट पी एम से 5 बजी के 50 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है 5 बजी के 1 मिनट पी एम से 6 बजी के 36 मिनट पी एम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग, दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोटका भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है, तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें, लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल क आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो के नीछे हर घर महादेब कमेंट कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनें शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके स्वास्त के बारे में दोस्तों स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और शांदार है आजी के दिन आपके बोडी में उर्जा का अस्तर बहुत जियादा उंचा होगा और इस वजह से आपके कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत जियादा नीचे है आजी के दिन पॉसिबल है कि आपका पैसा बहुत जियादा खर्च होगा और इस वजह से ध पड़ेसानी का शामना करना पड़ेगा लेकिन आपको चिंता नहीं करना है क्योंकि आजी के दिन आपके घर पड़िवार के लोग आपकी शहायता बहुत जियादा करेंगे और घरवालों के शहायता के वजह से आजी के दिन आपके घर पड़िवार में कहीं कोई पड़ेस कहीं कोई समस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके कामकाज आपके काड़े अच्छित्र की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका शमय शामानने रहेगा आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के द्रिष्टी क कौन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा अगर पॉसिबल हो संभब हो तो आप जो भी काम पहले से करते हैं आज के दिन भी आप उसी काम को पूरे मिहनत से पूरे एकागरता के साथ करने का प्रियास करें ताकि आने वाले शमय के दोरान आपके काम काज आपके काड़े छित्र में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या नहीं हो तो इसके बाद बात करते हैं कि आजी के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई कया है आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है नारंगी और सुनहरा आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है चार यनी की फोर तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदर होगा दोस्तों आज के दिन का उपाई बहुत ही जियादा सामानी है आज के दिन आप भगबान सुर्ज को सुबह के शमय तामवे के पात्र से जल चड़ाएं आपका शमय सांदर हो जाएगा और साथ में इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगा सेयर कर दें धन्यवाद